झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
देश के कुछ हिस्सों में मानसून की बारिश में देरी के कारण चालू खरीफ सत्र में अब तक धान की बुआई का रकबा 24% घटकर 72.24 लाख हेक्टेयर रह गया है। इस तरह तिलहन का रकबा 20% घटकर 77.80 लाख हेक्टेयर है। कृषि मंत्रालय के आंकड़ों से ये जानकारी मिली है। फसल वर्ष 2021-22 की समान अवधि में 95 लाख हेक्टेयर में धान और 97.56 लाख हेक्टेयर में तिलहनी बोया गया था। खरीफ फसलों की बुआई जून में दक्षिण पश्चिमी मानसून आने के साथ शुरू होती है। धान खरीफ की प्रमुख फसल है। वहीं बता दें, भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी कि आईएमडी ने इस साल सामान्य मानसून का अनुमान लगाया है और इस साल 1 जून से 6 जुलाई के बीच कुल वर्षा सामान्य के करीब थी। हालांकि इस दौरान मध्य भारत में वर्षा में 10% और देश के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में 2% कम थी। मौसम विभाग के ताज़ा अनुमानों के मुताबिक 6 जुलाई को समाप्त सप्ताह के दौरान पूर्व और उत्तरी पूर्वी भारत के प्रमुख चावल उगाने वाले क्षेत्र में बारिश की कमी 36% तक थी। कृषि मंत्रालय के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार चालू खरीफ सत्र में 8 जुलाई तक वाणिज्यिक फसलों गन्ना, कपास और जूट का रकबा करीब 1% कम था। चालू खरीफ सीजन में 8 जुलाई तक दालों का रकबा 1% बढ़कर 46.55 लाख हेक्टेयर हो गया है, जबकि एक साल पहले इसी अवधि में ये 46.10 लाख हेक्टेयर था। हालांकि अरहर और उड़द का रकबा घट गया है। वहीं तिलहन में soyabean का रकबा 21.74% घट के 54.43 लाख हेक्टेयर रह गया है, जबकि मूंगफली का रकबा 19% घटकर 20.51 लाख हेक्टेयर रह गया है। चालू सत्र में अब तक कुल मोटे अनाज का रकबा मामूली बढ़कर ये 65.31 लाख हेक्टेयर हो गया है, जो एक साल पहले इसी अवधि में 64.36 लाख हेक्टेयर था। विशेषज्ञों ने कहा, प्रमुख फसलों की बुआई में कमी की भरपाई के लिए जुलाई में बारिश महत्वपूर्ण है। Bureau report, Market Times TV.